वर्तमान करोना काल में जबकि लाकडाउन भी चल लहा है कोविट के मरीज भी बहुत बढ़ रहा है ऐसे समय में देश में पत्रकारों की इस्थिती बहुत खराब हो रही है उनके उपर बहुत एक प्रेंसे दमन से चल लहा शाशन प्रशाशन और पुलिस का इस बात की शिका करूं आज की बात तो जाज जग्दीश परमार जी जो उजयन के क्राइम रिपोर्टर है और उन्होंने से बात ही मेरी तो उन्होंने बताए कि राजंदर रावत जो की पत्रकार है उजयन में माधुहनगर पुलिस इस्टेशन में वहां के डॉक्ट्रों उनके खिलाफ है करा दी सरकारी का में बादा की जबकि बात ये साफ तोर पे है कि वह अपनी रिपोर्टिंग कर रहे थे हाँ एक मरीज को जमीन पे साड़क पले डाल लखाए उसकी रिपोर्टिंग वह नहीं करेंगे वह नहीं दिखाएंगे तो कौन दिखाएगा इसी तरह की घटना अली सब्सक्राइब तो उनके उपर भी मुखद्मा दर्ज कर दिया गया वहां इसी बातकार रफ्तार करके रखा गया लोधा पुलिसी स्टेशन में कितना ब्रान्याय हो रहा जबकि पत्रकार हमारे चौथा इस समय लोकतंत्र के और वह कितना रिस्क लेकर करोना में जाके जनत सब्सक्राइब कर रही थी उनके सामने इस बात को रखी तब उन्होंने का मैंने का कि जूटे केस रहे जाते हैं जो बात शोशल मीडिया कहीं किसी माज़न से चली जाए तो मानिये सर्वोच चनाले में साफ तोर कहा था कि कि किसी भी इस तरह की शिकायद पर डीजीपी को स हमारा देश का संभिधान कह रहा है कानून कह रहा है कि चौथा संभ है अगर उनकी बात नहीं आ जाएगे मीडिया तो सूरी की तरह है जब पहुंचेगी तो बुराईयां दूर होंगी बीमारी दूर होगी अपरात खत्म होंगे वो चीज़ सामने रखते हैं और इस तरह क कि केस रजिस्टर करना पूर्ण रूप से गलत है और देश बर के पत्रकारों की इस बात की शिकायफ है कि ऐसा नहीं होना चाहिए समको साथ देना चाहिए दवाई कड़वी है लेकिन फिर भी आपको सुईकार करें